नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary और बृहस्पतिवार को भी जम्मू कश्मीर में एक और टारगेटेड किलिंग हो गई। और ये अगर केवल मई की ही बात करें तो अकेले मई में ही अब तक आठ ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं। इनमें एक सरकारी कर्मचारी तहसील कंपाउंड के भीतर राहुल भट्ट की आतंकवादियों ने इसी तरह की टारगेटेड किलिंग की थी। अभी दो दिन पहले ही एक अनुसूचित जाति की जो जिसको प्रधानमंत्री पुनर्स्थापना पैकेज के तहत सर्विस मिली थी, टीचर हैं रजनी बाला, उनकी हत्या कर दी गई। और बृहस्पतिवार को एक बैंक मैनेजर को मार दिया गया जो मूलतः राजस्थान के रहने वाले हैं। ये अचानक से टारगेट किलिंग क्यों बढ़ रही है और इसके पीछे एक्चुअल में साजिश क्या है? मोटे तौर पर तो हमें समझ में आ रहा है कि चूंकि मार्स किलिंग नहीं कर पा रहे हैं, बहुत बड़े पैमाने पर घुसपैठ भी नहीं हो पा रही है, जो होती है वो निपटा दिए जाते हैं, इनके कमांडर भी, बहुत सारे आतंकवादी भी मार गिराए गए हैं। तो इसके पीछे का मकसद और साजिश ये लग रही है कि आने वाले दिनों में अगर विधानसभा के चुनाव होते हैं तो जो अनुसूचित जाति के लोग हैं, जो जिनको मुहाजिर कहा जाता है इस इलाके में, जिनको अभी तक वोट के अपने हक से वंचित करके रखा गया था, उनमें और हिंदू कम्युनिटी में एक दहशत का वातावरण क्रिएट किया जाए। इसके अलावा मोदी सरकार ने अब तक जो किया है कश्मीर घाटी में अगस्त 2019 के बाद से, उस पर एक तरीके से पानी फेर दिया जाए। और इसके पीछे सीमा पार की ताकतें भी हैं और यहाँ की भी जो मेन स्ट्रीम की पॉलिटिकल पार्टी मानी जाती हैं, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि इसके पीछे उनका भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट कोई कनेक्शन है, क्योंकि ये लोग अपने अस्तित्व से, अपने होने के ना होने के भय से ग्रस्त दिखाई दे रहे हैं। अगर ठीक ठाक तरीके से चुनाव हो गए, अगर फेयर इलेक्शन हो गए, तो जो लोकल बॉडीज के यानी नीचे से लेकर के ऊपर तक के इलेक्शन हुए हैं, नए चेहरे बहुत सारे सामने आएंगे और अगर पब्लिक ने उनको चुन लिया तो जो सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम की पार्टियां हैं, चाहे पीडीएफ है, पीडीपी है, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस है या कांग्रेस है, फिर उनको कौन पूछेगा, इनके नेताओं को कौन पूछेगा? तो घाटी में एक दहशत का वातावरण बनाने की कोशिश हो रही है। मेरे साथ दो खास मेहमान जुड़ रहे हैं। इसके पीछे के जो मंसूबे हैं, जो साजिश है और इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, इस पर चर्चा करने के लिए दो आपके जाने पहचाने चेहरे मेरे साथ जुड़ गए हैं, उनसे चर्चा करते हैं। जाने माने रक्षा विशेषज्ञ, टेरिटोरियल आर्मी के पूर्व चीफ और युद्ध सेवा मेडल से अलंकृत major general A K Siwach sir. Siwach sir, बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
नमस्कार चौधरी साहब।
और दूसरे चेहरे, उनका तारुफ कराने की जरूरत ही नहीं है, पीओजेके के लिए एक बहुत बड़ी मुहिम चला रहे हैं। किसी तरीके से जो उन्नीस सौ सैंतालीस में 48 में कब्जा लिया गया था जो हिस्सा, वो फिर से भारत का हिस्सा बने, इसके लिए दिन रात प्रयास कर रहे हैं पीओजेके के एक्टिविस्ट और हमारे मित्र Dr Amjad Ayub Mirza. मिर्जा साहब, बहुत स्वागत है।
बहुत धन्यवाद आपका।
मिर्जा साहब, सबसे पहले मैं आपके पास ही आता हूँ। ये जो अचानक से टारगेट किलिंग बढ़ी है, इसके पीछे की साजिश क्या है, मंशा क्या है और कौन-कौन सी ताकतें हैं जो वहां एक दहशत का आलम क्रिएट करना चाहती हैं और उसका नतीजा भी हम देख रहे हैं। वहां से पलायन शुरू हो गया है, जो एक खतरनाक सिचुएशन है। आज भी बहुत सारे परिवार निकल गए। आज शाम ये कहा गया, जो अल्पसंख्यक फोरम बना है, कि साहब कल सब एक जगह इकट्ठा होंगे और हम लोग जम्मू संभाग के लिए यहाँ से पलायन करेंगे, हम सरकार से निराश हैं। तो क्या इसके पीछे यही मंशा थी इन लोगों की कि जो हिंदू कम्युनिटी है उसका भी सरकार से मोहभंग हो जाए और इस तरह के हालात क्रिएट कर दिए जाए?
जी, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। सबसे पहले तो आपने जैसे अपने इंट्रो में बताया है, एक एनालिसिस पेश किया है कि इलेक्शन की आमद आमद है और आज जो है वो जो वोटर्स लिस्ट वगैरह और सारा कुछ है वो भी आज सील कर दी गई है, अब उसमें कोई अमेंडमेंट नहीं हो सकती, जिसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में जो इलेक्शंस हैं उसकी तैयारियां शुरू हैं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने भी कह दिया है कि जितने भी पोलिंग स्टेशन हैं उनको दोबारा से चेक किया जाए, उनको फ़आल बनाया, फ़आल बनाने के लिए यानी एक्टिवेट करने के लिए उनको चेक करें कि उनमें किसी चीज़ की कमी तो नहीं है या जो भी करना है। लेकिन मैं ये समझता हूँ, जैसा आपने फरमाया कि ये अचानक से एकदम ये हो गया है, मैं समझता हूँ ये अचानक नहीं हुआ चौधरी साहब। आपके शो में ही और जनरल साहब की मौजूदगी में ही मैं कई मरतबा ये बता चुका हूँ, फरवरी से मैं बता रहा हूँ कि फ्रीडम ब्रिगेड 313 बना है। रावला कोट में ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अनाउंस किया कि हम दस हजार नए जिहादी पैदा करेंगे, जमा करेंगे और स्प्रिंग ऑफेंसिव होगी, समर ऑफेंसिव होगी। एक्सक्यूज मी। और मैं मुसलसल जितने भी इंडिया के टीवी चैनल्स पे उस मार्च में और फरवरी और मार्च में मुझे मौका मिला, मैंने ये वावेला किया, ये शोर मचाया कि स्प्रिंग ऑफेंसिव और इसकी तैयारी हो रही है। मैंने आर्टिकल्स भी लिखे इसी मसले के ऊपर। तो पहली बात तो ये कि ये हम हमें तो कम से कम मुझे तो नजर आ रहा था कि ये आ रहा है, लेकिन सब यही कह रहे थे कि सिक्योरिटी ग्रिड बड़ा मजबूत है, सिक्योरिटी ग्रिड बड़ा मजबूत है।
जी।
वो सिक्योरिटी ग्रिड तो मजबूत था, लेकिन ये चूहे जो है ये किसी और तरीके से आ गए हैं और इन्होंने अपनी स्ट्रेटजी चेंज कर ली है, जिसको जनरल साहब कहते हैं हाइब्रिड वॉर। इसमें इन्होंने क्लाशनिकोव की जगह पिस्टल, रिवॉल्वर, इस किस्म की चीजें इस्तेमाल करना शुरू की हैं। तो दूसरा ए, ए, आपका जो ये दूसरा पहलू आ गया। तीसरा पहलू जो आपने फरमाया कि ये जो कल सुबह जमा हो रहे हैं कश्मीरी पंडित और वो जम्मू की तरफ कह रहे हैं कि हम जाएंगे, तो मैं समझता हूं कि इस वक्त जो मतलब है, मैं कोई कम्युनल बात नहीं करना चाहता, लेकिन ये एक हकीकत है कि इस वक्त पाकिस्तान की कोशिश है कि जिस तरह मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान में एक कम्युनल डिवाइड पैदा की गई है, इसी तरह की एक डिवाइड मिसट्रस्ट जो है वो ये जो हमारी सरकार है बीजेपी की, भाजपा सरकार, इसके दरमियान और कश्मीरी पंडितों के दरमियान भी एक मिसट्रस्ट कायम पैदा किया जाए, इनके अंदर भी दरार डाली जाए।
जी जी।
तो ये एक आ, मैं समझता हूं कि ये जो फैसला है कि ये जम्मू चले जाएं, ये आ, मैं मतलब है अगर मैं हिंदू पंडित होता और इस वक्त कश्मीर में होता तो मैं ये कह रहा होता कि हमें ये मुतालबा नहीं करना चाहिए कि हमें यहाँ से निकाले, हमें यहाँ पे रुक के फाइट बैक करना चाहिए। हमें मुतालबा ये करना चाहिए कि इस वक्त जम्मू कश्मीर सरकार जो है वो हंगामी बुनियादों पे हर कश्मीरी पंडित मर्द और औरत को असले का लाइसेंस दे और टारगेट प्रैक्टिस जो है उसकी ट्रेनिंग दे, ताकि कम से कम हमारे ऊपर अगर हमला होता है, एक जगह पे दो तीन पंडित हैं, हिंदू हैं, तो अगर हम पे कोई हमला आवर होता है, चलो मुझे गोली लगती है, जो बाकी दो हैं वो रिटर्न फायर तो कर सकते हैं। हमने बिल्कुल ही एक मतलब है कि मैं अब क्या कहूँ कि हम बैठे हुए हैं अपने आप को ये सोच के कि नहीं दूसरे के दिल को जीतेंगे, दूसरा का, ये दिल जीतने की गेम ही नहीं है। अभी हम प्रोग्राम कर रहे थे, जनरल साहब भी उसमें थे, तो जावेद बेग साहब कश्मीर के एक पॉलिटिशियन है, यंग जनरेशन से, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने कहा कि ये इंसानियत और हैवानियत के दरमियान लड़ाई है, और ये हकीकत है कि ये इंसानियत और हैवानियत के दरमियान लड़ाई है, और ये इसको ख़त्म करने के लिए जनरल साहब आपको बताएंगे कि हमें क्या अब करना चाहिए पाकिस्तान के साथ सीज फायर के हवाले से, जो 25 फरवरी को पिछले साल हुई थी।
जी जी जी।
तो मैं इस वक्त यहाँ पे रुकता हूँ और फिर आप आ, आ, आगे सवाल होगा तो मैं उसका जवाब दूंगा।
बहुत शुक्रिया, आपने बहुत कम शब्दों में और अपने ओपनिंग रिमार्क्स में वो चीज़ें बताई हैं, समझाई हैं हमारे दर्शकों को, जो वाकई तैयारी के तौर पर हम देख रहे थे, आप देख रहे थे, बता रहे थे, फरवरी मार्च से ही बता रहे थे। जनरल साहब, अगर हम नब्बे के दशक की वो सारी घटनाएं याद करें और उसके बाद भी जो कुछ बीता है इस कम्युनिटी पे, ख़ास तौर से कश्मीर में रहने वाले हिंदुओं पर, वो तो किसी से छिपा हुआ है नहीं। और उस समय किसकी सरकारें थी ये भी किसी से कोई ऐसी दबी छिपी बात नहीं है, सब जानते हैं कि कौन लोग थे, कौन लंदन भाग गए थे जब वहाँ खून खराबा हो रहा था, और जो यहाँ बैठे थे वो भी दुम दबा करके बैठे हुए थे, कुछ कर नहीं रहे थे। इस सरकार ने कम से कम इनकी कमर तोड़ने के लिए पूरी आज़ादी दी है, सेना को भी, अर्धसैनिक बलों को भी, जम्मू कश्मीर पुलिस को भी स्ट्रेंथन किया है और एक भरोसा जगाने की कोशिश की है वहाँ की सारी कम्युनिटीज़ में, केवल हिंदुओं की बात नहीं। उनको स्ट्रेंथन करने के भी प्रयास किए हैं, पैसे भेजे हैं, विकास कार्य हो रहे हैं और लोकतांत्रिक सरकार की बहाली के लिए तेज गति से काम हुआ है। दो साल के भीतर ही परिसीमन भी कंप्लीट हो गया। ये कश्मीरी पंडितों को उकसाने, भड़काने और केंद्र सरकार के खिलाफ खड़ा करने के पीछे जो ये बारह तारीख के बाद से ही प्रदर्शन चल रहे हैं, हजारों की संख्या में सड़कों पर हैं, नारेबाजी हो रही है, हमारा सरकार से मोह भंग हो गया है, इस तरह की चीज़ें चल रही हैं। एक पॉलिटिकल पार्टी का मैं नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन उसका ट्विटर हैंडल जा कर के देखें तो वो सीधे टारगेट कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी को, मोदी सरकार को, बजाय इसके कि उन ताकतों की निंदा करें जो ये किलिंग कर रही हैं या करवा रही हैं।
तो ये क्या एक सोची समझी सियासी चाल भी है इस समय कि इनके पीछे से कोई इनको भड़काने की कोशिश कर रहा है? बजाय इसके ये ठीक है जिनके परिवार के जन मारे जाते हैं और जिन जिनको वो खो देते हैं कमाने वालों को, उनका दर्द वही समझ सकते हैं। लेकिन ऐसे समय में उनको हौसला देने के बजाय अगर आप उनको और कमज़ोर बना दें या जो सरकार प्रयास कर रही है उसमें भी आप गलत तरीके से उसको पेश करके लोगों को भड़काने की कोशिश करें, क्या ये जम्मू कश्मीर के लिए, देश के लिए ठीक है?
हाँ बिल्कुल, देखो चौधरी साहब आपने बिल्कुल ठीक बोला और मिर्जा साहब ने भी कोई बड़ी महत्वपूर्ण बातें बताई। देखो ये सच्चाई है, आर्टिकल 370 और 35 ए के हटाने के बाद आ, काफ़ी बदलाव आया है जम्मू और कश्मीर में। वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इलेक्शन हुए, पंचायत इलेक्शन के हुए, ग्रास रूट लेवल पे डेमोक्रेसी आई, वहाँ पर डेवलपमेंट का माहौल आया, शांति आई। वहाँ पर जो आतंकवाद था वो काफ़ी हद तक उसको उसकी कमर तोड़ी। करीब करीब 500 से 600 आतंकवादी थे उस समय, आज वो बिल्कुल 100 के करीब रह गए हैं। और लश्कर तोबा जैसे मोहम्मद हिजबुल मुजाहिदीन लीडरशिप खत्म हो गई। और ऐसे में जो अब डीलिमिटेशन का प्रोसेस खत्म हो गया है और अब होगी स्टेट के असेंबली की एक प्रकार से वोटिंग और उसके बाद इसको स्टेटहुड होगा। ये कार्रवाई जो होनी है ये पसंद किसको नहीं है? सबसे इंपॉर्टेंट तो है पाकिस्तान को। देखो हम जब तक ये नहीं समझ पाएंगे कि इसके तार यहाँ भारत में नहीं है, इसके तार जो है पार है।
जी, जी।
और जो बार बार मिर्जा साहब भी बता रहे थे, मैं भी इनके शो में बताता रहा आपके में भी, कि हम जब तक पाकिस्तान को जो एक प्रकार से हार्ट नहीं करेंगे तब तक ये कार्रवाई चलती रहेगी।
हम्म।
हो क्या रहा है कि जब से हमने 25 फरवरी 2000 पिछले साल से 2021 से हमने ये मान लिया कि सीज फायर होगा, तो एक प्रकार से ये पाकिस्तान का फायदा हो गया है, क्योंकि पाकिस्तान जो है आतंकवाद तो अपने भेजने में कामयाब पहले भी नहीं था, अब भी नहीं है। मगर जो पनिशमेंट हम दे रहे थे पाकिस्तान को वो अब नहीं दी जा रही, क्योंकि वहां पर दस हजार आतंकवादी बैठे हैं। लश्कर तोबा जैसे मोहम्मद के लॉन्च पैड पे, ट्रेनिंग एरिया पे आने की कोशिश कर रहे हैं, वो अलग बात नहीं आ रहे। मगर सच्चाई यह है कि अगर हम वहां पर आरटी से, ड्रोन से, रफेल से फायर करते फायर, तो उनको बहुत दर्द होता और उनके पास ना फाइनेंशियल पावर है, ना इतनी हिम्मत है कि वो हमारे को वापस फायर बैक करें। मगर जब से हमने सीज फायर किया है तो हमने पाकिस्तान को वे आउट दे दिया है। और ये एक जो पाकिस्तान है उसको मालूम है ये सौ सवा सौ आतंकवादी हैं, ये बुझता हुआ दीवा है, एक साल के अंदर खत्म हो जाएंगे। मगर अब उन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी चेंज कर दी है, इसको बोलते हैं हाइब्रिड वारफेयर, जो मिर्जा साहब बताने की कोशिश कर रहे थे। अब वो सोच रहे हैं, उनकी इतनी काबिलियत और क्षमता तो है नहीं कि वो फौज के साथ मुकाबला करें। अब वो सॉफ्ट टारगेट को पकड़ते हैं, माइग्रेंट वर्कर, कश्मीरी पंडित, ये जो कि प्राइम मिनिस्टर स्पेशल पैकेज से जो लोग लगाए थे जो कि वैली में, उनको हिट करना, या कश्मीरी मुसलमान जो कि आउट गोइंग है, जिस प्रकार से अमीना भट्ट एक टीवी आर्टिस्ट थे, एक दहशत का माहौल पैदा करना, लोगों को डराना, जिससे लोग वहां से भागें। और आपका पॉइंट ठीक है कि जब इलेक्शन हो, कुछ ना कुछ पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनको भी इसका फायदा होगा। तो ये एक प्रकार से माहौल पैदा किया जा रहा है और ये एक बिल्कुल गलत माहौल है, इसके अंदर हमें आना नहीं चाहिए। आपका यही नहीं, आपने बताया आठ के करीब जो है करीब के इनोसेंट सिविलियन को एक महीने में मारा गया, बल्कि हम आपको ऐड करेंगे, अभी हम जब शो कर रहे थे मिर्जा साहब के साथ, दो और माइग्रेंट वर्कर्स को एक बडगांव में फायर हुआ, एक की हत्या होगी, एक क्रिटिकल इंजर्ड। कहने का मतलब यह है कि वो एक सॉफ्ट टारगेट की तरफ जा रहे हैं। ओवरग्राउंड वर्कर और जो स्लीपर सेल है वो एक पिस्टल लेते हैं और वो फायर करते हैं और फिर जाके पब्लिक में मिल जाते हैं, और वो भी एक प्रकार साइलेंसर से, तो उनको पकड़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मगर इसका मतलब यह नहीं है कि हम काम करना छोड़ दें, हमें भी अपनी टैक्टिक चेंज करनी पड़ेगी। तीन चार चीजें मुझे लगता है करने की जरूरत है। एक तो यह है कि जो आपका बॉर्डर के अंदर ये सीज फायर है, इसको एब्रोगेट करें, पाकिस्तान को पनिशमेंट करें, क्योंकि पाकिस्तान है जो ये कार्रवाई करा रहा है।
जी, जी।
आज एक जोर पाकिस्तान आपके पास कभी नहीं था, फाइनेंशियली और टूटने वाला है, पॉलिटिकली वहां पर सिविल वार होने वाली है, उसको आप पनिश करें। सेकंड, आप क्या करें, जिस प्रकार से मिर्जा साहब बता रहे थे, ये तो चार से पांच हजार जो कश्मीरी पंडित जिनको आप लेके आए हैं यहाँ पर स्पेशल प्राइम मिनिस्टर पैकेज से, उनको एक अच्छी सिक्योरिटी मत दें, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी सिक्योरिटी देने में कमी रही है, तभी वो टारगेट हो रहे हैं। तो उनको दें, उनके ऊपर भरोसा डलवाएं। ये जो सिचुएशन हो रही, जो कश्मीरी पंडित के ऊपर उनका विश्वास गवर्नमेंट से हटेगा तो वो देश के लिए अच्छा नहीं है। वो कहीं ना कहीं हमने बुलाना है और उनको जो ट्रांजिट कैंप है उनको और प्रोटेक्ट करें, और उनकी रिक्वायरमेंट है उनको डिस्ट्रिक्ट लेवल पे दें, गांव में मत भेजें। तो एक अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करें, आपको उनको हथियार भी देने पड़ेंगे, उनको ट्रेन भी करना पड़ेगा, उनको और प्रोटेक्शन देनी पड़ेगी, उनको कॉन्फिडेंस। अगर वो वहां से निकल जाते हैं तो बहुत बड़ी गलती होगी, बहुत बड़ी भूल होगी, उसको नहीं होने देना। तीसरी बात, बड़ा अच्छा प्रोग्राम हम मिर्जा साहब वाले में भी कर रहे थे बात, जो प्रोग्राम एम टीवी में, कि कहीं ना कहीं कश्मीरी पंडित जो है पच्चीस तीस दिन से राहुल भट्ट के जब जब से उसको निहत्था मारा गया था, तो लोग बैठे हैं हुए हैं वैली के अंदर, उसमें जहां पर कश्मीरी पंडित हैं वहां पर अवाम का जो कश्मीरी मुसलमान है वो भी आना चाहिए, तभी होगा। अगर ये कश्मीरी मुसलमान कंधे से कंधा लेके खड़ा होगा कश्मीरी पंडित के साथ, तभी माहौल चेंज आएगा। अकेले माहौल चेंज आना बड़ा मुश्किल है। जो एक्टिविस्ट, जो लोग ये कहते हैं और ज्यादातर अवाम चाहता है शांति आए, और वो उनको भी पता है अगर ये शांति नहीं आई अमरनाथ यात्रा पे उसका बड़ा एडवर्स इंपैक्ट पड़ेगा, तो वो उनके साथ मिले। तीसरी बात यह है कि ये जो ओजीडब्ल्यू स्लीपर सेल और ये जो बचे हुए आतंकवादी हैं, एक ऑल आउट स्ट्रेटेजी बना के इनको जल्दी से जल्दी खत्म किया जाए। और जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो कि कई बार बिना सोचे समझे कोई स्टेटमेंट पास करते हैं, उनको जो भी आप प्रेशर डाल सकते हैं डालें, क्योंकि एक ऐसा माहौल है अब, क्योंकि इस जैसा माहौल कभी आ नहीं सकता। जितनी डेवलपमेंट अब हो रही है कश्मीर घाटी के अंदर वो आज तक नहीं हुई। आज वहां पर बहुत अच्छा माहौल था, टूरिज्म रिकॉर्ड टाइम पे हो रहा है, सऊदी अरेबिया यूएई दो बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है, कॉलेज बन रहे हैं, मैं medical college, hospital, engineering college, railway line, अभी कहाँ ऐसे इलाके में जो रेलवे लाइन आपकी जारी है वहां पर अनंतनाग से बारामूला और अनंतनाग से अभी आप उधमपुर में कनेक्ट होगी। तो मेरा मतलब यह है कि अभी सिचुएशन बिल्कुल ठीक है, आप इसको थोड़ा सा एक मिड कोर्स करेक्शन दें। ये बात मैं सहमत हूं कि इसके अंदर जो पाकिस्तान इन्वॉल्व है और कहीं ना कहीं कुछ पॉलिटिकल पार्टी अपने पर्सनल गेन के लिए, उनको मालूम होना चाहिए। पीडीपी ये जो अभी इलेक्शन हुए थे अभी डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के और पंचायत के, यहाँ पर एक न्यू लीडरशिप आई है और वो आएगी, उनको महसूस होना चाहिए वो इररेलेवेंट हैं। ये जो पुरानी पॉलिटिकल पार्टी हैं, लोग अभी उनके झांसे में नहीं आने वाले, मगर फिर भी वो जो इस प्रकार की इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट पास करते हैं उसके ऊपर एक्शन होना चाहिए। एक नए तरीके से आए, ये हाइब्रिड वारफेयर से हमने जीतना है, हमको कश्मीरी पंडितों को वहां से नहीं जाने देना, हमने पाकिस्तान को पनिश करना है, पाकिस्तान के जो मंसूबे हैं उनको फेल करना है। ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि हमारे पास काउंटर टेररिज्म और काउंटर इन्फिल्ट्रेशन के ग्रिड बहुत पुख्ता है, बहुत पैसा खर्च किया भारत ने और भारत की फौज, भारत की एडमिनिस्ट्रेशन इसके काबिल है। तो मुझे लगता है हमें अभी अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करनी है और इस हाइब्रिड वारफेयर को हराना है आने वाले समय में। चौधरी साहब।
सिवाच सर, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स हमारे सामने रखे हैं।
मैं एक सवाल मिर्ज़ा साहब से पूछना चाहता हूँ। जब जब इस तरह की वारदातें होती हैं तो जो सुरक्षा एजेंसियां हैं वो उन आतंकवादियों को ढूंढने में लग जाती हैं जो इस तरह की टारगेटेड हिंसा करते हैं, वारदातें करते हैं। उनको ढूंढ भी लेते हैं, मार भी देते हैं, लेकिन इससे तो काम चलने वाला है नहीं। जो इनके आका हैं, जब तक उन पर कार्रवाई नहीं होगी, तगड़ी कार्रवाई नहीं होगी, तब तक शायद इनके हौसले पस्त नहीं होंगे। तो क्या भारत की तरफ से अब एक बहुत बड़े धमाके की, एक बहुत बड़ी कार्रवाई की जरूरत महसूस की जा रही है?
मैं नहीं समझता कि बहुत बड़ा धमाका करने की जरूरत है। मैं समझता हूं कि इस वक्त जो कश्मीर की वादी के जो नौजवान हैं, जो इतनी दहशत के माहौल में भी आवाज उठा रहे हैं इस आतंक के खिलाफ, जो कह रहे हैं कि ये इंसानियत नहीं हैवानियत है, जिन्होंने लाल चौक पर झंडा लगाया, तिरंगा लहराया था, बशीर, साहिल बशीर और साजिद यूसुफ ने, जो जावेद बेग जैसे लोग हैं, याना मीर जैसे लोग हैं, इनके ऊपर हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, इनको हमें स्ट्रेंथन करना चाहिए, इनको भी हमें प्रोटेक्शन देनी चाहिए और इनको हमें फैसिलिटेट करना चाहिए कि ये वाइडर मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर जाके काम कर सकें। इस वक्त जो है वो मुस्लिम कम्युनिटी, या तो देखें ना, दो ही चीजें हो सकती हैं जिसकी वजह से मुस्लिम कम्युनिटी कश्मीरी पंडितों के धरनों में नहीं उनके साथ जाके बैठ रही। एक हो सकता है कि खौफ और दूसरा हो सकता है कंप्लिसिटी, यानी वो चाहते हैं हो कि जी ये पंडित ठीक है, ये दहशतगर्दी से डर के यहाँ से भाग जाएं और हम कश्मीर को इस्लामिक प्योरिफिकेशन के अमल से गुजारें। तो मैं समझता हूं कि इसका इसमें जो है वो जरूरी ये है कि जो इस किस्म के हमारे नौजवान लोग हैं जो वहां पे मुसलमानों में हैं, उनको फैसिलिटेट किया जाए, कैंपेन अवेयरनेस चलाई जाए, वो उस खौफ के चोगे को तोड़ा जाए, खौफ को तोड़ के इनको बाहर निकाला जाए।
जी।
और अगर देखें चौधरी साहब, अगर आज कश्मीर का मुसलमान नहीं निकलता कश्मीरी पंडित के लिए, तो वो अनजाने अनजाने में अपनी भी कब्र खोद रहा है, क्योंकि कश्मीर में आतंक का मतलब है कश्मीर से सरमायाकारी बंद होना, कश्मीर में इन्वेस्टमेंट और जो बाकी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनका रुकना, कश्मीर में टूरिज्म का रुकना, कश्मीर में अब अमरनाथ यात्रा के जरिए अरबों रुपए की कमाई होने वाली है कश्मीर के मुसलमानों को, ठीक है ना, ये सब इसका बंद होना, तो इसका मतलब ये है कि वो अपनी इकोनॉमिक साल्वेशन की भी उनको लड़ाई लड़नी पड़ेगी, जिसके लिए उनको कश्मीरी पंडितों की हिमायत करनी पड़ेगी।
तो ये बहुत ज़रूरी है।
जी जी जी।
और जहां तक आपने बात की बहुत बड़ा धमाका, धमाके की जरूरत नहीं है। ये इस वक्त जो जैसा ये कह रहे हैं, एक तो ये सीज फायर खत्म होनी चाहिए जो 25 फरवरी को हुई थी 2021 में, क्योंकि उसका मकसद जो था वो ये था कि यहाँ से जान छुड़ा के तो अफगानिस्तान पे कब्जा करना, वो उन्होंने कर लिया और इस वक्त अफगानिस्तान तक आतंक फैल गया है वो सीज फायर की वजह से। तो सीज फायर को खत्म होना चाहिए और टारगेटेड अटैक्स किए जाएं, स्ट्राइक्स की जाएं, जो है इनके जो बेसेस हैं उनके ऊपर स्ट्राइक्स होनी चाहिए। और जैसे अब आप देखें यासीन मलिक को सजा दी है तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान ने वावेला खड़ा कर दिया, यूनाइटेड नेशन से लेकर तो लंदन में इंडियन हाई कमीशन के जो है इंडियन हाई कमीशन लंदन के सामने मुजाहरे करके भी। तो हमें फिर इसको भी स्ट्रेंथन करना है। ओआईसी जैसी एक ऑर्गेनाइजेशन उठ के जो है वो यासीन मलिक के सजा को चैलेंज करती है और कहती है अनएक्सेप्टेबल, उन्होंने लफ्ज यूज किया है। तो मेरा सवाल ये है कि इंडिया की तरफ से कश्मीरी नौजवानों के ऊपर एक एनवॉय बना के इन मुस्लिम देशों में क्यों नहीं भेजा जाता और क्यों नहीं उनको ऑन समझाया जाता मुसलमान देशों को कि भाई असल में तो 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हम पर पाकिस्तान ने हमला किया है, इंडिया ने तो हमारी रक्षा की है। तो ये बहुत काम करने वाले हैं बहुत सारे फ्रंट्स पे। जी
बहुत अहम जानकारियां आपने दी हैं और सलाहें भी दी हैं कि क्या-क्या करने की ज़रूरत है। सिवाच सर, कल लेफ्टिनेंट जनरल लेफ्टिनेंट गवर्नर ने भी मीटिंग की थी, कुछ दिशा निर्देश दिए हैं, कुछ फैसले हुए हैं कि जो भी हिंदू कर्मचारी इंटीरियर एरियाज में हैं उनका डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर ट्रांसफ़र कर दिया जाए और ये 6 जून तक कर लिया जाए। 6 जून तक उन्होंने एक टारगेट दे दिया है कि हर हालत में ये किया जाए।
बिल्कुल।
इसके अलावा अमित शाह साहब ने कल बैठक बुलाई है, आज अजीत डोभाल साहब की बैठक हुई है, उच्च स्तरीय बैठक हुई है। इसका मतलब कोशिशें शुरू हो गई हैं, पर आपकी क्या सलाह है? ठीक है, एक स्टेप ये लिया गया है कि जो इंटीरियर इलाकों में है उनको डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर ले आया जाए, और कौन-कौन से उपाय करने की जरूरत है?
हाँ बिल्कुल, देखो चौधरी साहब, ये बिल्कुल स्टेप इन राइट डायरेक्शन है। जो बातचीत हम पहले भी कर रहे थे कि आप सिक्योरिटी नहीं दे सकते रूरल एरिया में या दूर दराज के इलाकों में, आप उनको डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में लाएं, उनको सिक्योरिटी मुजाहरा करें, उसके बाद ट्रांजिट कैंप में इनको सिक्योरिटी दें। जैसे मिर्जा साहब कह रहे थे इनको हथियार दें, इनको ट्रेनिंग भी कराएं, क्योंकि इनको भी एक प्रकार से अपनी सेल्फ डिफेंस करने की एक काबिलियत होनी चाहिए। जिस प्रकार से वहाँ सिख कम्युनिटी ने किया है, वहाँ पर पट्टन के अंदर साफ जो शाहपुर में, वहाँ पर काफ़ी जो कश्मीरी सिख भी हैं सिंहपुरा में, तो वहां पर उन्होंने काफी मजबूती से मुकाबला किया है। इसी प्रकार कश्मीरी पंडित भी कर सकते हैं, एक हौसला डालना पड़ेगा। तो ये जो स्टेप इन राइट डायरेक्शन है, इसके अलावा इनके ट्रांजिट कैंप को और मजबूत करना चाहिए और इनको अलाउंस से डबल दें आप, बिकॉज ये लोग वहां पर जिस प्रकार से फौज है, पैरामिलिट्री फौज है, उनको जो डबल अलाउंस मिलते हैं जब हम हाई एल्टीट्यूड एरिया में या काउंटर टेररिज्म, काउंटर इंसर्जेंसी इलाके हैं, तो ये भी तो इस इलाके में जहां पर उनके जान और मौत का सवाल है। देखो, अगर ये पांच छह छह हजार कश्मीरी पंडित अगर ये चले जाते हैं वापस जम्मू में, तो ये भारत देश की हार है, और अगर वो रहते हैं तो ये आतंकवाद सफाया होना है, होगा जल्दी होगा। तो इसलिए एक तो ये बहुत जरूरी है, इनको सब कुछ सुना जाए, इनको एक प्रकार से ये यकीन दिलाया जाए पूरा देश आपके साथ है, आपके साथ हम पूरी प्रोटेक्शन देंगे, आप यहाँ रहें, इनकी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में इमीडिएटली पोस्टिंग करके ये करें। दूसरी बात यह है, आप माने ना माने, इसके रूट पाकिस्तान में हैं। आज पाकिस्तान जैसे मिर्जा साहब बता रहे हैं कितना कमजोर है, आज उसको फाइनेंशियली टूटने के कगार पे है, तो कटोरा लेके पैसे मांग रहा है, पॉलिटिकली सिविल वार है। इमरान खान कह रहा है कि तीन हिस्से हो जाएंगे पाकिस्तान के, सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब। उसको भूल गया खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बाल्टिस्तान और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर भारत में मिलेंगे। तो सच्चाई ये है, ऐसे होने के बावजूद भी मगर जब वहां ओआईसी की मीटिंग होती है तो वो अपना एक एजेंडा दे देता है, प्रोएक्टिव स्ट्रेटेजी अपनाई है। भारत को काउंटर करना, भारत को उसको तोड़ना फाइनेंशियली, अभी भारत को ऐसा यकीन करना है कल टूटने के बजाय आज टूटे, क्योंकि पाकिस्तान का जो वजूद है वो नेगेटिव है भारत की तरफ। अगर ऐसा समझदार होता तो वो अब समझ जाता, क्योंकि मिर्जा साहब जो बार बार प्रोग्राम करते हैं पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर और गिलगित बाल्टिस्तान में जैसे हालात हैं, बिजली पानी सड़कें नहीं है, सेकंड क्लास सिटीजन है, मीरपुर मुजफ्फराबाद कोटली के अंदर लोग भूखे मर रहे हैं, वो भारत के अंदर मिलना चाहते हैं और भारत के कश्मीरी पंडितों को, को आप निकालने की कोशिश करो तो उनको समझ आना चाहिए वो इलाका भारत में इसलिए मिलना चाहता है, उनको पता है कि भारत का जम्मू कश्मीर 50 से 60 साल आगे निकल गया है। तो ऐसे में जो रूट्स हैं वो पाकिस्तान में, उसको पनिश करें, चाहे सर्जिकल स्ट्राइक अगर नहीं करें या एब्रोगेट करें आप जो सीज फायर किया है, क्योंकि पाकिस्तान को पनिश करें, पाकिस्तान को पनिश करना बड़ा जरूरी है। हम कह रहे हैं सौ सवा सौ आतंकवादी रह गए, मगर ये हाइब्रिड वारफेयर तो इसका तो एक प्रकार फेसलेस है, पता नहीं चलता, क्योंकि एक छोटे हथियार से एक फायर करके आप सोसाइटी में मिल जाते हो, आपका पता लगाना मुश्किल है। तो इसलिए मुझे लगता है आपको हिट करना पड़ेगा पाकिस्तान पे, फाइनेंशियली इसको तोड़ें, पॉलिटिकली इसको आप एक प्रकार आइसोलेट करें, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को यकीन कराएं वो ग्रे से ब्लैक लिस्ट हो, एक टेररिस्ट स्टेट डिक्लेयर करें, क्योंकि आज आज पूरा वर्ल्ड आपके साथ है, पाकिस्तान अकेला है, ऐसे में मत छोड़ो। अगर पाकिस्तान इतना समझदार होता तो आज कुछ नहीं करता। अब मगर इसके बावजूद भी जो ये TargetKillings है, ये TargetKillings अपने आप नहीं हो सकती। इनका हाथ, इनकी जो एक प्रकार से तारे पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान को पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं।
बिल्कुल सही बात है ये।
और कश्मीरी पंडितों को आपको विश्वास देना पड़ेगा, क्योंकि भारत की भारत की गवर्नमेंट ने बहुत कुछ किया है। अब अगर हमने कसर छोड़ दी तो फिर जितना अच्छा किया था वो रह जाएगा। अमरनाथ यात्रा 30 जून से होने वाली है, वो आपका टेस्ट बेड है, क्योंकि अमरनाथ यात्रा बालटाल से और पहलगांव के दो रूट से होती है, मैंने कराई है बालटाल वाले रास्ते से, बहुत इंपॉर्टेंट है। वो कश्मीरी मुसलमानों के लिए लाइफ लाइन है, बहुत उनको पैसा मिलता है इसमें। मगर अगर इसके ऊपर कहीं ना कहीं फायर हो गया या इसके अंदर कोई चूक होगी तो वो बड़ा इनडायरेक्टली और डायरेक्टली एडवर्स इंपैक्ट कश्मीर में ही नहीं पूरे भारत में होगा। ये भी हमें ध्यान देना है। ओवरऑल एक नई स्ट्रेटेजी के साथ चलना है, इस हाइब्रिड वारफेयर को हराना है, कश्मीरी पंडितों का मन जीतना है, कश्मीरी मुसलमानों को आगे आना चाहिए।
बिल्कुल।
और वहां पर है यूथ, जैसे मिर्जा साहब बताते हैं अपने प्रोग्राम, वहां भी ये जो नया यूथ आया है यंग, वो लड़ना चाहते हैं। उनको पता है ये पाकिस्तान का चेहरा, पाकिस्तान उनको चाहता है एक मोहरा बना के उनके साथ उनके शोल्डर पे फायर करना। तो इसलिए अब हमें अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करके करना है। अब एंड में रखा ये आतंकवाद जो है इसका सफाया होने वाला है। ये जब कहते हैं दिया बुझने वाला होता है तो फड़फड़ाता है उस हालात में, मगर इस हालात में भी हमने अपना सारे तरफ से अपने जो एक्शन इस ढंग से करने हैं कि अब हम आगे की बजाय पीछे ना जाएं। चौधरी साहब
बहुत बहुत धन्यवाद सिवाच सर और Dr Amjad Ayub Mirza इतना समय निकालने के लिए, और ये पूरी समस्या जो अभी दिखाई दे रही है इसकी गहराई से जांच पड़ताल करके हमारे दर्शकों के सामने रखने और सरकार को भी सुझाव देने कि भाई क्या-क्या किया जा सकता है इससे निपटने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का। Thank you so much.
Thank you so much
नमस्कार।
मेहरबानी जय हिंद।
जी, जय हिंद, बहुत शुक्रिया।
Thank you so much.